तेखिये ये बात किसमती है हमारी कि हमारे ये नौजवान बच्चे और कुछ तोसे मिडल एज के लोग हैं ये गर्नेड हमले में जख्मी हुए हैं और मुझे और मैडम सगीनाइट्यू जी को ओनेवल चीम मिनिस्टर साहब उमर सामने कहा कि आप वहां जाईए और देखिये हम क्या मदल करते हैं हमने सब्सक्राइब मैंडम से भी बात की हमने कहा अगर इंको कुछ बैटर के लिए कहीं बार बेजना पड़ता तो उसके लिए भी गवर्मेंट करेगी लिक्रों कहते हैं कि यहां हम कर लेंगे तो लेहाज़ा दुक की बात है और जैसे और चीम मिनिस नेशन काफेस ने अपने वरकरों की अपने लीडरों की कुर्बानियां दी है और हम numero क च्मיד के आहलाद खराब हो और आज हम चाते हैं कि जमो कश्मीर में अमन आए शानतिया है और हमारे लोग जो हैं जैसे आज दोज़ुआं बच्चे पढ़े लिखे बच्चे हैं जो य एक बात है जुरूर है कि जो यह दटने हो रही है जब से सरकार बनी है यहां सोच विचार करने की जुरूरत है और क्यों हो रही है और कैसे हो रही है इस पर भी एक सवाल खड़ा होता है और हम सवाल खड़ा कर रहे हैं तो स्कूर्टी जन्सिस को देखना पड़ेगा कैसे हो जब किसे लिए हैं किसलिए हैं किरां लुगों ने पॉइंट किया जिसलिए हम यह कहांगे कि रूखने चाहिए स्क्रोडी फोर्स को इसके पर एक्षिन लेना होगा और जो भी यह अहलात बन रहे हैं इनको रोकना होगा यह रोरोज की गटना नहीं चलेगी सबी पेशेंट जिसे हम मिलें सिवाई दो के जिनकी जो सर्जेरी टेटर में है ओटी तो इसलिए हमें जो भी पॉसिबल करना होगा वो हम जरूर करेंगे ताइसे अटैक्स नहीं होने जाहें यह बदकिस्मती की बात है और यह एक सवालिया निशान है कि ऐसे अटैक्स क्यों हो रहे हैं और जब आप कह रहे थे कि यहां नार्मल सी है सब कुछ ठीक है कुछ भी नहीं है तो अचानक कि रातो रात अगर यह सब कुछ हो रहा है यह बजाज खुद एक सवाल या निशाने शुरूए